नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। टोंक विधानसभा सीट पर पूर्व उप मुख्यमंत्री sachin pilot एक बार फिर से नामांकन दाखिल करने वाले हैं। 31 अक्टूबर को नामांकन दाखिल करने के लिए विधिवत तरीके से मुहूर्त भी निकलवा लिया है। नामांकन को ऐतिहासिक बनाने के लिए आज जिला कांग्रेस कमेटी कार्यालय में जिला अध्यक्ष हरि प्रसाद बैरवा की अध्यक्षता में पदाधिकारियों और कार्यकर्ताओं की बैठक आयोजित हुई। बैठक में नामांकन जुलूस के रूट और स्वागत को लेकर चर्चा की गई। नगर परिषद के वार्ड पार्षदों, जिला कांग्रेस कमेटी के पदाधिकारियों के साथ ही ग्रामीण इलाके के कार्यकर्ताओं को अधिक से अधिक संख्या में भीड़ जुटाने का लक्ष्य दिया गया। साथ ही शहर के मुख्य बाजार में स्वागत सत्कार के दौरान व्यवस्था बनाए रखने के भी निर्देश दिए हैं। इस दौरान कांग्रेस जिला अध्यक्ष हरिप्रसाद बैरवा ने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि sachin pilot सुबह करीब 11 बजे भूतेश्वर महादेव मंदिर पहुंचेंगे, जहां भगवान महादेव की पूजा कर अर्चना करेंगे। और इसी रोड शो में बताया जा रहा है कि कांग्रेस के कई दिग्गज नेता शामिल हो सकते हैं और साथ ही साथ BJP के भी यहां मुश्किलें बढ़ती नजर आ सकती है। आपको बता दें कि कांग्रेस ने अपनी पहली सूची में जिन दिग्गजों का नाम जारी किया था, उसमें एक अहम नाम पायलट का भी है। sachin pilot के सामने BJP का प्रत्याशी कितना प्रभावी साबित हो पाएगा, क्योंकि इस सीट पर BJP की मुश्किलें काफी अधिक हैं, क्योंकि sachin pilot राजस्थान कांग्रेस के बड़े चेहरे हैं। टोंक उनकी एक परंपरागत सीट रही है, यहां से कांग्रेस हमेशा विजय रही है। देखना होगा क्या BJP वापसी कर पाएगी या नहीं, और sachin pilot क्या यहां भाजपा का सफाया करते नजर आ सकते हैं या नहीं। इस रिपोर्ट को लेकर आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और देखते रहिएगा SPN9news। धन्यवाद।